गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। So today is twenty fifth of April twenty twenty two और डे है मंडे। तो कल ही जो वो जे ओ ए का जो वो एग्ज़ाम हुआ है, हमने जो वो पूरा डिस्कस कर लिया था। आ, शाम को जो वो आ, वीडियो जो वो एक पूरी डिटेल के साथ जो वो आ, पूरे जिसमें जो वो फोर पार्ट हैं, फोर पार्ट जो वो पूरे एक साथ जो वो अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो जो आप इसको देख सकते हैं। तो वो तो हमने जो वो आ, उनके आंसर आंसर डिस्कस किए थे। तो अभी जो वो हम छोटे-छोटे पार्ट्स में जो वो दो या तीन तीन क्वेश्चन जो वो डिस्कस किया करेंगे, पूरे डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। सिर्फ वही क्वेश्चन नहीं, बिल्कुल डिटेल के साथ पूरे आ, जो भी ऑप्शन दिए हैं उनको भी डिस्कस करेंगे और भी कई सारे आ, उनसे रिलेटेड जो वो बातें हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती है, तो इसलिए सभी जो वो डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम दो क्वेश्चन ले रहे हैं जो कि यहाँ पे डी सीरीज़ में जो वो क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव था, और ये दोनों ही क्वेश्चन जो वो साइंस से रिलेटेड है और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है the large amount of sugar present in human blood. तो ह्यूमन ब्लड के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए हमारी जो बॉडी है, अगर बोला जाए कि बॉडी का जो वो कितना परसेंट पार्ट जो वो हमारा ब्लड है, ठीक है, पूरे बॉडी में से कितना परसेंट जो वो हमारे हमारा ब्लड है, तो साइंटिस्ट जो बोलते हैं वो बोलते हैं सेवन परसेंट के आसपास जो वो हमारा ब्लड रहता है, ठीक है। जैसे आ, कोई जैसे व्यक्ति है जिसकी आ, जिस जिसका वेट जो वो सिक्सटी या सिक्सटी फाइव के बीच में है, तो उसमें जो वो फोर पॉइंट फाइव या फाइव पॉइंट फाइव के बीच में जो वो लीटर ब्लड रहेगा, ठीक है। तो ऐसे ही वेट के हिसाब से जो वो देखा जाता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। आ, बाकी आपको पता है कि कौन कौन सी बातें पूछी जाती है, जैसे कि आ, इसका पीएच पूछा जाता है कई बार कि पीएच कितना होता है, तो सेवन पॉइंट फोर होता है। देखिए सेवन होगा तो जो वो न्यूट्रल होगा, सेवन से आगे चला गया, देखिए सेवन से पीछे एसिडिक, सेवन से थोड़ा सा आगे चला गया क्योंकि सेवन पॉइंट फोर हो गया, तो जो वो थोड़ा सा बेसिक माना जाता है, ठीक है। बेसिक मतलब क्षारीय। तो देखिए हमारे इस क्वेश्चन का जो आंसर है, देखिए हमारे सुग सॉरी ब्लड में जो वो ह्यूमन ब्लड में जो वो सबसे ज़्यादा मात्रा में, ये जो यहाँ पे लिखा है सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और लैक्टोज, ये जो वो शुगर के टाइप है। तो कौन सी शुगर, कौन सी शर्करा जो वो सबसे ज़्यादा होती है, तो ग्लूकोज होता है। देखिए जब ग्लूकोज का जो वो टेस्ट किया जाता है कि ग्लूकोज कितना है, तो उसको जो वो ग्लूकोमीटर बोलते हैं, ठीक है। तो ग्लूकोज का जो वहाँ पे टेस्ट होता है, ठीक है, शुगर में जो वो आ, कौन सा शर्करा, कौन सा आ, जो वो शुगर जो वो ज़्यादा होती है, तो ग्लूकोज आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आ, अगर आपसे पूछा जाए कि शुगर में जो वो, सॉरी शुगर नहीं, ब्लड में जो वो क्या क्या होता है, ठीक है। तो ब्लड, देखिए ब्लड पहले तो आपको पूछा जाएगा कि मेल में ब्लड कितना होगा और फीमेल में जो वो ब्लड कितना होगा। देखिए एक एवरेज जो भी आ, आ, लीटर में जो वो होता है, तो ये होता है मेल में फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। और फीमेल में जो होता है पाँच लीटर, मतलब कि थोड़ा सा आ, कम होता है। मैं आपको बताऊंगा कि क्यों जो वो फीमेल और मेल में जो वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है। देखिए क्या होता है कि आ, आप लोग जो वो कहीं कुछ सोचते होंगे कि फीमेल में जो वो ऐसा कम होता है, ठीक है, सब कुछ जो वो थोड़ा थोड़ा मतलब कि कम ही होता है, ठीक है। लेकिन देखिए फीमेल में क्या होता है कि फीमेल में हीमोग्लोबिन कम होता है, ठीक है, जो आरबीसी का निर्माण करता है। तो फीमेल में अगर हीमोग्लोबिन ही कम होगा तो वो जो आरबीसी हीमोग्लोबिन ही तो आरबीसी का निर्माण करता है। तो अगर फीमेल में हीमोग्लोबिन कम होगा तो आरबीसी का निर्माण भी कम होगा, तो इसका मतलब है कि ब्लड भी थोड़ा सा कम ही होगा, ठीक है। अगर आपको पूछा जाए कि ब्लड जो वो ह्यूमन में जो वो कहाँ पे बनता है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ब्लड जो वो कहाँ पे बनता है, जो हड्डियों के बीच में जो वो बोन मैरो जिसके बोला जा, बोला जाता है, अस्थि मज्जा जो वो जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो बोन मैरो के अंदर जो वो खून बनता है, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि जैसे हम लोग हैं तब तो ठीक है बोन मैरो में बन रहा है, ठीक है, लेकिन जब कोई बच्चा जो वो पेट के अंदर होता है तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेट के अंदर है तब जो वो कहाँ पे बनता है, मतलब कि अभी भ्रूण में है, ठीक है। तो बच्चा अगर पेट के अंदर है, बाहर नहीं निकला, बाहर निकलेगा तभी उसको बच्चा बोला जाएगा, अभी पेट के अंदर है तो उसको भ्रूण बोलते हैं, ठीक है। तो उसका जो भी ब्लड है वो बने बनता है लीवर में। कहाँ पे बनता है याद रखिए, लीवर में बनता है। लीवर को बोलते हैं यकृत, क्या बोलते हैं, यकृत इसको बोलते हैं। अगर आपको पूछा जाए कि ब्लड जो वो हमारे शरीर में जो वो कहाँ पे स्टोर होता है, तो जो वो इसका आंसर जो वो हार्ट नहीं होगा, दिल नहीं होगा, ठीक है। दिल तो पंप करने का काम करता है, हमारा जो दिल होता है वो जो पंप करता है ब्लड को, लेकिन स्टोर जो वो कहाँ पे होता है, पलीहा में जो वो स्टोर होता है, स्प्लीन, ठीक है। स्प्लीन मतलब पलीहा में जो वो स्टोर होता है, इसलिए तो इसको जो वो ब्लड बैंक बोला जाता है। और अगर आपको आ, पता होगा मलेरिया बीमारी के बारे में, तो मलेरिया में क्या होता है, जो स्प्लीन होता है, जो पलीहा होता है, वो जो वो इन्फेक्टेड हो जाता है। अगर वो इन्फेक्ट होगा तो जो वो आपको पता है कि अगर यहाँ पर हमारी जो बॉडी है, ठीक है, देखिए ब्लड का क्या क्या काम होता है, ब्लड का जो वो आ, काम होता है एक तो टेम्परेचर मेंटेन करना, ठीक है। आपको पता होगा थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस जो वो एक एवरेज रहता है थर्टी सेवन डिग्री के आसपास। तो आ, हमारा जो टेम्परेचर मेंटेन रहता है वो जो ब्लड से ही रहता है। तो इसमें से अगर मलेरिया बीमारी में जो ये इन्फेक्ट किसको करेगा, ब्लड बैंक को करेगा, मतलब कि स्प्लीन को करेगा, प्लीहा को करेगा। इसका मतलब है कि यहाँ पे जो वो टेम्परेचर जो वो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। अगर टेम्परेचर गड़बड़ होगा तो आपको पता है कि मलेरिया में जो वो क्या होता है, शरीर जो वो ठंडा पड़ने लग जाता है। तो यही कारण है। और अगर आपको आ, पूछा जाए कि आ, हमारा जो भी ह्यूमन ब्लड जो वो लाल किस लिए होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होगा कि हीमोग्लोबिन की वजह से जो वो हमारा ब्लड लाल होता है। और हीमोग्लोबिन में जो वो क्या होता है ऐसा कि वो लाल होता है, तो एफ ई मीन्स आयरन, ठीक है, लोहा जो वो ज़्यादा होता है। देखिए अब अब यहाँ पे बात करते हैं थोड़ा सा कि लोहा जो वो हमारे अंदर ज़्यादा होता है, ठीक है, क्योंकि हमारे अंदर जो वो हीमोग्लोबिन जो वो आ, मैंने अभी आपको बताया कि हीमोग्लोबिन जो वो कम होता है फीमेल में, ठीक है, आरबीसी का निर्माण भी आ, कम ही करेगा, तभी तो वो ब्लड भी कम ही होता है। तो देखिए हमारे अंदर मतलब कि मेल के अंदर जो वो हीमोग्लोबिन की वजह से जो वो ब्लड जो वो लाल होता है, अगर ब्लड लाल होता है तो एफ ई मीन्स आयरन जो वो, वो होता है।
तो मतलब कि हमारे अंदर लोहा ज़्यादा होता है, अगर हमारे अंदर लोहा ज़्यादा है, ठीक है, मेल के अंदर लोहा ज़्यादा है तो तभी तो उनकी जो बॉडी है, उनकी जो त्वचा है, चमड़ी है, ठीक है, वो जो वो थोड़ी सी हार्ड होती है। और आपने देखा होगा फीमेल की जो वो थोड़ी सी मुलायम जैसी होती है, मतलब कि ज़्यादा कठोर नहीं होती, ठीक है। तो इसलिए जो वो अगर आपको आयरन की कमी हो जाए तो जो वो डॉक्टर क्या कर देता है, एफ ई जो आयरन होता है, आयरन की जो वो गोली दे देता है, ठीक है। तो यही जो वो कारण है। अगर आपको पूछा जाए कि फंक्शन क्या है ब्लड के, तो एक तो टेम्परेचर मेंटेन करना, एक जो वो पोषक तत्वों को लेकर के जाता है, और गैसेस का वेरी इंपॉर्टेंट, गैसेस को जो वो आदान प्रदान कर, गैसेस का जो परिवहन करता है, ऑक्सीजन को जो वो छोड़ेगा सभी जगह पर और कार्बन डाइऑक्साइड को जो वो लेकर के आएगा, ठीक है, वापस। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि हमारी आँख का जो पार्ट है, ठीक है, वहाँ पे जो वो ब्लड नहीं होता है। अगर ब्लड नहीं होगा तो ऑक्सीजन नहीं पहुँचेगी, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन तो ज़रूरी है सभी पार्ट के लिए, हमारे अंगों के लिए। तो आँखों का जो डायरेक्ट कांटेक्ट होता है बाहर ऑक्सीजन के साथ, वायुमंडल के साथ, ठीक है, तो इसलिए जब वो वहाँ से जो वो ऑक्सीजन ले ले लेता है, क्योंकि आँखों में तो ब्लड नहीं है, ठीक है, तो यही जो वो कारण हाँ होता है। थोड़ा सा बात करते हैं इसके लास्ट ब्लड के कम कंपोनेंट के बारे में। तो ये तो आपको वेरी इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए कि ब्लड के कौन-कौन से कंपोनेंट हैं। देखिए ब्लड के अंदर जो वो हमारे ब्लड के अंदर जो वो एक तो लिक्विड पार्ट होता है और एक जो वो हमारा होता है कठोर वाला पार्ट, जिसको कि कार्पल्स बोलते हैं, ठीक है, कार्पल्स मीन्स रुधिराणु बोलते हैं। आ, कई जगह जो वो यहाँ पे जो भी आ, हमारा लिक्विड वाला पार्ट होता है वो जो 55 रहता है, वैसे कई जगह 60 भी लिखा है, वैसे 55 जो आप याद रखिए 55% जो वो ज़्यादा दे, देखा मैंने, तो मतलब 55% जो वो ज़्यादा जगह मैंने पढ़ा, तो 55 जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। अगर यहाँ 55 होगा तो यहाँ पे कितना बचेगा, फोर्टी फाइव बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे 45% बचा जो कठोर वाला भाग हुआ। अब आप बोलेंगे कि हमारे ब्लड में जो वो कठोर तो है नहीं कुछ भी, वो तो लिक्विड ही है सर। देखिए क्या होता है, जैसे चाय होती है, चाय के अंदर जो वो हम लोग चीनी डाल डालते हैं, ठीक है, चाय पत्ती डालते हैं, तो वो चीज़ें जो वो कठोर मानी जाएगी। वहाँ पे जो वो जैसे चाय के अंदर जो वो उसको छान करके जो वो अगर आप देखेंगे तो वह उसके अंदर क्या होगा, आपको लिक्विड ही दिखेगा, लेकिन उसके अंदर जो आपको पता है कि चीनी भी होती है, ठीक है, वो घुल गई होती है। तो कुछ इस तरह से ही अगर आपको आपके ब्लड को जो वो छान लिया जाए तो जो वो कुछ पार्ट जो वो ऊपर रह जाएगा, मतलब कि वो घना पार्ट होता है वो मिक्स हो गया होता है, तो उसको जो वो कठोर पार्ट बोलते हैं। जैसे हमारी चीनी जो वो चाय के अंदर घुल चुकी है तो चीनी जो वो एक कठोर पार्ट हुआ, वैसे वो घुल चुकी है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ही हमारे ब्लड के अंदर होता है लिक्विड वाला पार्ट और कठोर वाला पार्ट। लिक्विड वाले वाले पार्ट को जो वो प्लाज्मा बोलते हैं, याद रखिए वेरी इंपॉर्टेंट है, प्लाज्मा बोलते हैं। और जो कठोर वाला पार्ट होता है उसको जो वो आ, उसमें जो वो उसको जो वो कार्पल्स बोलते हैं वैसे तो, लेकिन उसमें जो वो आगे तीन चीज़ें आ जाएगी फिर, जो आपने सुनी होगी आरबीसी और एक आ जाएगा डब्ल्यूबीसी और एक आ जाएगा प्लेटलेट्स, ठीक है।
अभी आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे मैंने बताया ये वेरी इंपॉर्टेंट है, फिफ्टी फाइव परसेंट और यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। प्लाज्मा जो वो मतलब ज़्यादा होता है। अगर पूछा जाए कि ब्लड में जो वो कौन सा पार्ट ज़्यादा होता है तो प्लाज्मा वाला पार्ट ज़्यादा होता है, फिफ्टी फाइव परसेंट। अगर पूछा जाए कि प्लाज्मा के अंदर जो वो ऐसा क्या होता है, प्लाज्मा के अंदर होता क्या है, फिफ्टी फाइव परसेंट में जो वो देखिए नाइन्टी या नाइन्टी टू परसेंट के आसपास तो वाटर होता है, ठीक है, और सिक्स और सिक्स या एट परसेंट जो वो हमारा क्या बचा, प्रोटीन बचा, जिसको कि फाइब्रोनोजन, फाइब्रोनोजिन बोलते हैं, ठीक है। प्रोटीन होता है एक प्रकार का, किसके अंदर, प्लाज्मा के अंदर, आ, जिसको क्या बोलते हैं, आ, जिसका साइंटिफिक नेम जो आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है फाइब्रोनोजिन, ठीक है। अगर हम बात करें कार्पल्स में, तो कार्पल्स में जो वो हमने बात की आरबीसी की, और हमने मैंने बताया डब्ल्यूबीसी होता है और एक जो प्लेटलेट्स होता है। तो आरबीसी का जो नाम है वो जो है एरिथ्रोसाइट, ठीक है, याद रखिए मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप सुनिए, एरिथ्रोसाइट। और डब्ल्यूबीसी का नाम होता है ल्यूकोसाइट, ठीक है, ल्यूकोसाइट, और इसका प्लेटलेट्स का नाम होता है थ्रोम्बोसाइट। आरबीसी की फुल फॉर्म आपको पता है red blood cell, WBC means white blood cell, ठीक है, रेड लाल रक्त को, कोशिकाएँ और ठीक है, तो ऐसे ही जो वो सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ, ठीक है। तो अगर आपको पूछा जाए कि एरिथ्रोसाइट अगर आ, मतलब कि ह्यूमन ब्लड में जो वो आरबीसी के अंदर जो वो आ, मतलब कि इनकी संख्या कितनी होती है, आरबीसी की संख्या कितनी होती है एक्चुअल में, तो ये जो वो इसके अंदर जो फिफ्टी लाख के आसपास होती है, ठीक है, या फाइव मिलियन जो वो इसको बोला जा सकता है, कई जगह फाइव मिलियन लिखा होगा, तो इंटरनेशनल और इंडियन नंबर सिस्टम है fifty lakh, five lakh, sorry five million. और इसमें जो वो डब्ल्यू बी सी जो वो टेन लाख होता है, ये जो वो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको जो वो एक क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे देखिए, और इसमें जो वो प्लेटलेट्स वो दो लाख होते हैं, मतलब कि डब्ल्यू बी सी जो वो हमारे अंदर कम होता है। कार्पल्स के बीच में बात करें, अगर पूछा जाए कार्पल्स के अंदर जो सबसे ज़्यादा कौन सा होता है, तो जो वो आप प्लाज्मा मत करिए क्योंकि कार्पल्स जो वो इसका अलग टाइप हो गया, कार्पल्स के अंदर पूछ रहा है तो अब जो वो क्या होगा, रेड ब्लड सेल जो वो ज़्यादा होगा। अगर रेड ब्लड सेल ज़्यादा होगा तो उसमें जो वो देखिए रेड ब्लड सेल के अंदर ही जो वो एच बी होता है, एच बी मीन्स हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन की वजह से ही लाल होता है। अगर हीमोग्लोबिन जो वो रेड ब्लड सेल ही ज़्यादा है तो हीमोग्लोबिन भी ज़्यादा होगा, ठीक है, तो हीमोग्लोबिन की वजह से ब्लड रेड होता है, तो इसलिए जो वो आरबीसी वाला पार्ट ज़्यादा होता है, तो इसलिए जो वो हमारा ब्लड भी लाल होता है। अगर पूछा जाए आरबीसी की, आरबीसी की जो है वो जीवन काल कितना होता है ये भी पूछा जाता है, तो वन ट्वेंटी जो वो आरबीसी का होता है और डब्ल्यूबीसी का जो वो चार दिन होता है और लास्ट में प्लेटलेट्स बच गया सात दिन। अब आप बोलेंगे कि ये तो दिन जीवन काल है तो ये तो मर जाएंगे, कहाँ पे चले जाएंगे, तो ये कुछ इस तरह से होता है जैसे चाय बन जाती है तो उसको जो वो छान करके हम साइड में कर देते हैं, तो वैसे ही जो वो ये मर जाएंगे एक सौ बीस दिन बाद आरबीसी मर जाएगा, दस सॉरी चार दिन बाद ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी मर जाएंगे और सात दिन बाद जो वो प्लेटलेट्स मर जाएंगे, ठीक है। तो ये जो छान करके फिर जो वो साइड में कर देता है, ठीक है। लेकिन याद रखिए जो प्लाज्मा हमने बात किया, ठीक है, दो पार्ट की बात की हमने, जो वो एक तो लिक्विड वाले पार्ट की, एक कठोर वाले पार्ट में जो वो ये मर रहा है, मर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये जो प्लाज्मा है ये जिंदा रहता है, ये नहीं मरेगा, ठीक है। अगर ये मर गया तब तो सब कुछ हो गया, ठीक है। तो इसमें एक और बात होती है कि इसमें इसके अंदर जो वो आरबीसी के अंदर, ठीक है, लाइसोसोम नहीं होता है, ठीक है, केंद्रक भी इसमें नहीं होता है। जबकि अगर हम बात करें लाइसोसोम जो वो डब्ल्यूबीसी के अंदर दोनों चीज़ें होती हैं, प्लेटलेट्स में जो वो लाइसोसोम होता है, लेकिन देखिए लाइसोसोम का क्या, क्या, क्या काम होता है, जैसे मर जाएगा तो वो जो उसको हजम कर जाएगा, ठीक है। और केंद्रक जो वो आरबीसी के अंदर जो वो केंद्रक नहीं होता है, याद रखिए, ठीक है। और केंद्रक जो वो प्लेटलेट्स के अंदर भी नहीं होता है, ये भी क्वेश्चन जो बनता है, ठीक है। अगर आपको पूछा जाए कि आरबीसी के अंदर अगर केंद्रक नहीं होगा तो केंद्रक के अंदर ही तो डीएनए आरएनए पाया जाता है, तो अगर आपको जब और उसी की वजह से डीएनए आरएनए की वजह से तो हमारी पहचान होती है, ठीक है। अगर आरबीसी जो वो हमारे ब्लड में से लिया जाए तो जो वो हमारी पहचान नहीं हो सकती, क्योंकि उसमें केंद्रक नहीं है, और केंद्रक नहीं है तो डीएनए आरएनए नहीं है, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। केंद्रक जो वो डब्ल्यूबीसी के अंदर होता है लेकिन प्लेटलेट्स के अंदर नहीं होता है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ कई सारी बातें जो हमने डिस्कस की। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ रहा है कि पर्सन सफरिंग फ्रॉम Myopia, तो Myopia are advise to use, तो Myopia जिसको हो जाता है उसमें क्या होता है, तो <coughs> सॉरी उसके लिए जो वो कन्वेक्स, सॉरी कन्वेक्स नहीं, concave lens जो वो उसको दिया जाता है, ठीक है। चश्मा लग जाता है उसको या जो भी लेंस पड़ते हैं तो वो जो वो concave lens जो वो वहाँ पे पड़ते हैं। देखिए क्या होता है Myopia के अंदर निकट दृष्टि दोष जो वो जिसको बोलते हैं। अब निकट दृष्टि दोष में देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, निकट दृष्टि दोष, देखिए नाम से, नाम तो उल्टा लग रहा है, देखिए निकट, निकट दृष्टि दोष मतलब कि इसका मतलब ये हुआ कि निकट की चीज़ें जो वो नहीं दिखाई देनी चाहिए, वैसे तो नाम से तो ऐसा लग रहा है, लेकिन इसमें उल्टा है। देखिए निकट दृष्टि दोष मीन्स निकट की दिखाई देती है, दूर की नहीं दिखाई, दिखाई देगी। तो इसमें जो वो नाम में अपने जो वो कन्फ्यूज नहीं होना है। निकट दृष्टि दोष का मतलब है यहाँ पे कि निकट की तो दिखाई देती है लेकिन दूर की नहीं दिखाई देती। अब दूर की नहीं दिखाई देती तो इसमें जो वो सिम्टम क्या क्या होते हैं इसमें, इसमें अगर Myopia हो जाए, देखिए अगर कोई बच्चा जो जैसे स्कूल में है तो वो जो उसको आगे जैसे बिठाया जा रहा है उसको जो पीछे से नहीं दिख रहा है, मतलब कि दूर वाली चीज़ें जो वो नहीं दिख रही है उसको, तो इसका मतलब है उसमें जो वो चेक कराना पड़ेगा कि उसको जो वो क्या हुआ है, ठीक है। हो सकता है उसको जो वो ऐसी प्रॉब्लम हो गई हो। इसमें जो एक्चुअल में क्या होता है कि इसमें जो आँखों का साइज़ होता है, जो आईबॉल होती है, वो जो वो बड़ी हो जाती है। अगर ये बड़ी हो जाएगी, देखिए यहाँ पे जो एक चीज़ है, यहाँ पे जो ये लेंस, जो लाइट पड़ रही है तो यहाँ पे पड़ रही है, फिर जो वो यहाँ पे क्या होगा, अगर ये आँखों का साइज़ बढ़ जाएगा तो यहाँ पे जो ये जो इमेज बनेगी, ठीक है, रिफ्लेक्ट होके ये जैसे जाएगी तो ये जो रेटिना पर इमेज बननी चाहिए, लेकिन ये जो वो इमेज वो यहाँ पे आगे ही बन गई। अगर आगे बन गई तो इसका मतलब है कि ये जो वो धुंधला दिखाई देगा। धुंधला दिखाई देगा तो इसके सिम्टम आपको लगेंगे कि सर दर्द हो रहा है, आँखों पर जैसे आप कोई चीज़ को जो देखने की कोशिश कर रहे हो तो थोड़ा सा प्रेशर बढ़ रहा है, ठीक है, आँखों से पानी आ रहा है। तो ये जो कारण होता है, यहाँ पे इमेज बन जाती है इसकी। अगर यहाँ पे इमेज बन रही है तभी तो ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। इमेज वैसे यहाँ पे बननी चाहिए, रेटिना पर बननी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए जो वो आपको पता है कि अगर उत्तल लेंस क्या होता है, अगर यहाँ पे उत्तल लेंस लगा लें तो उत्तल लेंस तो क्या करता है, ये जो वो ऐसे चीज़ों को जो वो आ, मतलब कि ऐसे लाइट को जो वो ऐसे कंप्रेस करेगा, ठीक है। और डाइवर्स कौन करता है, डाइवर्स करता है अवतल लेंस जो कि होता है concave lens. तो इसमें क्या होता है, जैसे यहाँ से जो वो लाइट पड़ी तो ये जो वो यहाँ पे पड़ी, फिर जो वो ये इमेज जो वो यहाँ पे देगा, ठीक है। फिर जो आपको पता है कि कैसे कैसे जो वो आ, ये जो वो कौन कौन से लेंस वो किस किस टाइप के होते हैं, कौन कौन से नंबर होता है। देखिए एक बात मैं आप, आपको बताऊँ कि माइनस नाइन या माइनस एट जो वो पहला नंबर लिखा होता है माइनस में, अगर माइनस में जितना बड़ा नंबर होता है इसका मतलब है उतना ही उसको जो वो ज़्यादा प्रॉब्लम है दूर देखने में, ठीक है। अगर माइनस टेन है तो इसका मतलब है उसको जो वो ज़्यादा प्रॉब्लम है, दूर की चीज़ें नहीं दिखाई दे रही है ज़्यादा, ठीक है। अगर माइनस में जो वो ज़्यादा नंबर हो, इतना बड़ा नंबर है माइनस में, ठीक है, तो इसका मतलब है उसको ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम है। माइनस में जितना बड़ा नंबर होगा इसका मतलब है उसको जो वो ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा अवतल लेंस, ठीक है, concave lens. ओके, तो बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। ऐसे ही हम लोग जो वो दो दो क्वेश्चन जो वो डिस्कस किया करेंगे, क्योंकि देखिए प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन होते हैं अगर उनको डिस्कस कर लिया पूरी डिटेल के साथ तो मैं बोलता हूँ कि आप जो वो किसी भी एग्जाम को आ, कर सकते हो, क्वालिफाई कर सकते हो। Okay, thank you and have a nice day.